देखिए, dhanteras एक ऐसा दिन है जहां पर ज्वेलर्स कम से कम दो से तीन महीने पहले से अपनी तैयारी, नए प्रोडक्ट्स की, नई ज्वेलरी की पहले से तैयारी चालू कर देते हैं। सोने के भाव जब श्राद्ध थे तब अठारह सौ के आसपास, अठारह सौ दस बारह के आसपास थे, जो बढ़ते गए और श्राद्ध के टाइम पे ग्राहकी बहुत अच्छी थी, जब बुकिंग भी अच्छी हुई। उसके बाद नवरात्रे में काम लॉजिकली जितना पिछले साल जैसा नहीं हुआ, लेकिन दो नवंबर से प्री बुकिंग dhanteras की भारी तादाद में चालू हो गई है। और पिछले साल में जैसे बीस टन के आसपास की सेल थी, इस साल भी मुझे लगता है कि पाँच परसेंट बढ़ा के सेल्स होगी वॉल्यूम टर्म्स में, और वैल्यू टर्म्स के अंदर जो सोना पिछले हजार पचास हजार का था और इस साल साठ हजार का है, उस हिसाब से बीस परसेंट की ग्रोथ वैल्यू टर्म्स के अंदर भी जेम एंड ज्वेलरी सेक्टर के अंदर रहेगी। काफी कस्टमर्स के अंदर भी उत्साह है, लोगों ने अपनी दुकानें सजाई हैं, डिफरेंट ऑफर्स लाए हैं। हम जी जे सी में इंडियन ज्वेलरी शॉपिंग फेस्टिवल कर रहे हैं और uh, मुझे लगता है कि इंडिया के अंदर जितने भी ज्वेलर्स हैं, अस्सी हज़ार टू वन लाख जो रिटेल ज्वेलर्स हैं, सब ने बहुत जोर से तैयारी की है इस फेस्टिवल के लिए। सरप्राइजिंगली वेडिंग ज्वेलरी, क्योंकि ये जो dhanteras है इसके दस दिन के बाद वेडिंग सीजन चालू हो जाएगा, सवा चार लाख से ऊपर शादियां हैं। उस वजह से जो वेडिंग ज्वेलरी है, जो घरों के अंदर जो घर की मदर हो गई, फादर हो गए, बच्चे हो गए, ब्राइड के, उनके फैमिली मेंबर्स हो गए, सब परचेजिंग अभी dhanteras के दिनों में ही कर रहे हैं। जो हमारा टाइम रहता है कि साढ़े सात सौ टन इंडिया के अंदर इंपोर्ट होता है हर साल, और हाईएस्ट ज्वेलरी इस पंद्रह दिन से महीने के अंदर बिकती है, जो दिवाली का माहौल होता है उस टाइम पर, तो अस्सी टू नब्बे टन का व्यापार इस फेस्टिवल टाइम के अंदर होता है, जो बीस डेज टू पच्चीस डेज का टाइम है। और ये दिवाली जो जो प्री बुकिंग है वो एक साथ dhanteras के दिन सुबह से लेकर शाम तक होता है। सुबह छह बजे से लोग अपनी दुकानें चालू कर देते हैं और रात को एक बजे तक अपनी दुकानें चालू रखते हैं, पूरी सजाते हैं, खाने पीने का माहौल रखते हैं, ऑफर्स देते हैं, गिफ्ट्स देते हैं, न्यूज में एड्स देते हैं। सो ये सब माहौल की वजह से एक रुचि बन गई है जेम एंड ज्वेलरी की पूरे अपने कस्टमर में। जो मिलेनियल्स हैं, जो यूथ है, जो यंग, जो छोटी ज्वेलरी, छोटी चेन्स, पेंडेंट के साथ ये सब ज्वेलरी लेकर भी वो यूथ अभी बाइंग करने के लिए वापस dhanteras के दिन का आ रहा है, क्योंकि अपने पेरेंट्स से जब बात करता है, घर वालों से बात करता है, तो गोल्ड, सिल्वर ये हमारे कल्चर का हिस्सा है, इंडियन कल्चर का। तो इस कल्चर को देखते हुए आगे बढ़ रहे हैं। और सोने के भाव जो बासठ हज़ार तक चले गए थे, पिछले तीन दिन में साठ हज़ार पाँच सौ के करीब आ गए हैं। तो आज जैसे dhanteras का दिन है, तो उस दिन के ऊपर जो ग्राहकी है कम भाव के वजह से भी एक अच्छी रहने का पूरी संभावना है। और आगे जाते हुए जो डाटास भी आएंगे यू एस के, वो भी गोल्ड के लिए आने वाले दिनों में अगले हफ्तों से नेगेटिव रहेंगे, बाकियों के लिए, इकोनॉमी के लिए, गोल्ड के लिए पॉजिटिव रहेंगे, जिससे मुझे लगता है कि गोल्ड के रेट्स हैं आने वाले टाइम में चौंसठ पैंसठ के आसपास आ जाएंगे। तो कस्टमर को भी ये चीज का पूरा ज्ञान है और ये जो रेट्स हैं सरप्राइजिंगली धनतेरस के अंदर अच्छे रेट्स हैं और इन रेट्स में बाइंग करने से कस्टमर को आगे आने वाले टाइम में इन्वेस्टमेंट ग्रेड से भी अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी मिलेगी।
अभी एक चीज और है कि पिछले समय ट्रेडिशनल मार्केट हुआ करता, लोग दुकानों में जाते थे खरीदते, तो उसमें थोड़ा बदलाव आया लोगों की सोच में भी। कोविड एक बड़ा कारण था उसका, लेकिन उसके अलावा जो डिजिटल एक क्रांति आई है देश में, ऑनलाइन सोना या अधिक जो अदर ज्वेलरीज है वो खरीदने का ट्रेंड भी बढ़ा है। तो धनतेरस में भी वो बुकिंग या फिर उनका डिलीवरी के लिए लोग कोशिश करते हैं धनतेरस में ऑनलाइन ज्वेलरी बुकिंग।
देखिए, ऑनलाइन ज्वेलरी जो है वो बेसिकली सिक्कों में ज्यादा है कि गोल्ड के जो कॉइन्स है जो टच एंड फील करने से नहीं कोई जरूरत है, उसमें हॉलमार्किंग हो और उसमें कोई भी अच्छे ब्रांड का हो, उससे क्या होगा कि आपको इजीली डिजिटल बुकिंग है। लेकिन डिजिटल में आज भी एट परसेंट से ऊपर बाइंग नहीं होती है। आज हंड्रेड परसेंट अगर बाइंग है, नाइन्टी टू परसेंट बाइंग है, वो टच एंड फील करके हैं, फैमिली मेंबर्स आते हैं घर के, चार जन घर के आते हैं, वो सिलेक्ट करते हैं ज्वेलरी, हस्बैंड आते हैं अपनी वाइफ के साथ, वो चेक करता है ज्वेलरी। तो आज भी वो ट्रेंड बन के आगे आ रहा है। और जो जो डिजी बाइंग है, जो कोई गवर्नमेंट के सॉवरेन बॉन्ड्स हो गए, कोई दूसरी चीजें हो गई, उसकी बाइंग आज भी एट परसेंट के आसपास है, उससे ज्यादा नहीं है। और जो एक्चुअली जिन्होंने साइट्स हैं जिनके अंदर माल बिकता है, उसके अंदर भी यही रेशियो चल रहा है, उससे ज्यादा रेशियो नहीं है।
गोल्ड और सिल्वर में तो लोग ट्रेडिशनली इन्वेस्ट करते ही है, परचेजिंग जो मुहूर्त के हिसाब से करते हैं धनतेरस में वो, लेकिन गोल्ड और सिल्वर के अलावा प्लेटिनम और जो बाकी धातुएं हैं या बाकी जो ज्वेलरी के आइटम्स हैं उनको लेकर धनतेरस में किस तरह का रुझान है इस बार?
देखिए, कभी भी अगर आप हंड्रेड परसेंट गिनते हैं, हंड्रेड परसेंट में एट्टी परसेंट बिकती है ज्वेलरी और ट्वेंटी परसेंट बिकती हैं इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स, जैसे कॉइन्स, गोल्ड बार्स, डिजिटल के अंदर जो चीजें हो गई। उस एट्टी परसेंट के अंदर से सेवेंटी परसेंट बिकती हैं गोल्ड ज्वेलरी, टेन परसेंट बिकता है सिल्वर, फिफ्टीन परसेंट डायमंड्स और two to three percent platinum. इस तरीके से ज्वेलरी की सेल्स होती है। जो अर्बन क्लास है, जो जो साउथ बॉम्बे में हो गया या बाकी जो एरियाज हो गए आ, इंडिया के, वो platinum jewellery, diamond jewellery prefer करते हैं बाइंग करना। लेकिन जो two tier three tier cities हैं और गोल्ड इन्वेस्टमेंट ग्रेड से भी जो अपर वन टायर सिटी के जो लोग हैं, मेन सिटीज के, मेट्रोज के, वो एक्सपेक्ट करते हैं कि गोल्ड के अंदर भी डिफरेंट डिजाइनर ज्वेलरी बाय करना। So gold is always been number one for, हमेशा नंबर वन रहा है फॉर the consumers. उसके बाद आता है सिल्वर, फिर डायमंड और उसके बाद प्लेटिनम।